कल सिजारो ने जो स्मैक डाउन पर कारणामा किया उसको देखते चलते वे रोम अरेस को रिंग से बाहर जाना पड़ा इसको देखके लोग बोलने लगे कि रोम अरेस भाई डर गए यार रोम अरेस तो वीक है यार मतलब मैच तो नहीं हार जाएंगे बैकलेश पर तो ऐसा गाईस कुछ नहीं है डरने की कोई बात नहीं है याद रखो पोल हिमन ने रोम अरेस को रोक लिया था एंड गाईस डवली डवली जिम्मी उसो और रोम अरेस की स्टोई लैन पर जादा फोकस कर रही थी इसलिए रोमरेज को बाहर रखा गया तो आपको बताए जिम्मी उसो एंड रोमरेज एक दूसरे को समझा रहे थे वो वाली बाते हैं एंड गाइस हम देखते हैं कि सिजारो जादातर हमें ऐसे डॉमिनिट करते दिखते हैं रिंग में माइक स्किल उनकी पूर है तो डबली डबली जितना भी टाइम सिजारो को सूपरस्टार को दिखाना होता है वो सिजारो को ऐसे मिलता है वहीं बात कर ले Roma Reigns की, Roma Reigns बहुत ही ज़ाधा इंप्रूव कर चकी है माइक पर, तो माइक पर Roma Reigns हमें ज़ाधा सेग्मेंट्स देखने हो मिलती है Roma Reigns की, तो WWE ये करके मैच स्ट्रोंग बनाना जाती थी Cezaro एंड Roma Reigns का, मैं तो ट्राइबल चीफ की गैंग में हूँ आप बताओ मुझे कमेंट्स में किसको सपोर्ट कर रहे हो रोमरेस को या फिर सेजारों को आप बैकलैश 2021 पर इस मैच में हमें बहुत जादा इंटरफिरेंस देखने को मिल सकती है मैंने आपको जिम्मी उसो का बता दिया अब एज एंट सेथ रोलिंस की भी इंटरफिरेंस हो सकती है शील्ड वाला को उस चकर बताया जा रहा है कि होने वाला है उसके हम बाद में बाद करते हैं उससे बहले हमारे 30,700 सब्सक्राइबर हो चुके हैं इसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता सेथ रोलिंस आ सकते हैं जो नेक्स रूमर है यह मेरे को ज़्यादा त्रू नहीं लग रहा लेकिन एज का भी बताया जा रहा है इस मैच में आने वाले हैं इंटरफिरेंस करने वाले हैं में पता है कि डैनिल ब्राइन वसेज एज वसेज रोमरेंस हुआ था एज वसेज रोमरेंस अभी तक हुआ नहीं है तो यह भी मैच देखर को मज़ा आएगा अगर एज इंटरफिरेंस करते हैं इस मैच में यह सबसे बड़ा यह सबसे ज़ादा रूमर्ड है कि ऐसा होने वाले हैं अगर आप यहां तक आगे हो सब्सक्राइब आर देना चैनल को नोटिफिकेशन वेल जरूर रोन कर देना मैं नहीं सोहेल बाइबाइ